गुर्बचन सिंग्पुलर दी पुस्तक दीवे वांग बल्दी अख दी कहाणी हैं मैं गजनवी नई इन्ने साला मगरों जसी नू मिलन जाना बड़ा अजीब लग रिया है मेरे लिए अपने दोडे अपने खिची लचमन कार नू उलंग के बार निकलन वाली गल हैं इन्ने साल ना मिलन दी कोई मजबूरी भी नहीं सी तो कोई दो टोकुसों भी नहीं सी चुकी होई बस उन्जी मांच एक फैसला हो गया सी अपने आप सोतेसे अनकीत ताजया फैसला उन्जता जे सोचिया जाए गाले भी सी कि वो कदी वाख जा दूर लगी ही नहीं सी इक अनोखी सैजता नालो मेरे नेडे नेडे रही सी दूर हुंदियां भी सोचांच नेडे एता कल्पया भी नहीं जा सकदा कि मैं जसी नल अपने नाते नुएं में महत्तव हीन कटना समझ के जैं अपनी जीवन पुस्तकदा पूरा हो चुक्या कांड समझ के उधिवर के पल्ट चुक्या हुआ ये दी उल्ट जोदों यो याद आउंदी सी हो गीत होन भी अपने आप मेरी जुबान उते आ जानदा सी जब तो मुझे अपना कहते हो अपने पे गरूर आ जाता है जसी कोड बैठे यान जोदों भी मैं ये गीत गुणगुणाओं लगदा कदी ओ आख दी कि ओधी विडियाई करन ली मेरी कोड बस ए एक फिल्मी गीती रहागे आसी ते कदी ओ कहन दी कि मैं उन्हों किन्ना भी बनावा उ बनेंगी नहीं जोदोंने मैंनू चड़ाउना हुंदा उ मेना मार दी कि मैं ये गीत गाके ओधी ता तरीफ कर रहा सी जा नहीं अपने आपने आपनो जरूर हिंदी फिल्म दा हीरो समझ रहा सी उन्हों पता सी कि मैंनू सब तो बहुती चेड़ बंबय या फिल्मां दे हीरो नाल सी sticks खोब सूर्थ असल वेक्षक चीज़ वेचन होंदी सगोद्धे कमेरी आख्खालने सी मेरी आख्खालने ऐस कहोवे वित वक्रीगाअ को वह मिरी आख्खांतों बिना भी काली बहुत खूब शूरत बहुत खूब शूरत ते जदो उनु याद करदां, कोई नमी रचना करन ले होदा दिता पैन, डबी विचो करदां, मेरियां किताबां दी हाशियां होते, गंबीरता नाल जा, शिरारत ना लिखियां होते हैं, टिपणियां पढ़दां, ता राज्यू दी एक सत्री चिठी वी फाइल चो करद के जो मैं कई सो वार पढ़ चुक्या, हुन ता पढ़न दी लोडी नी पेंदी, बस उन जी देखला न, इस चिठी नू देखना चंगा चंगा लगदा है, हुन तो मैंनू लगां करने तक पूरी जबानी याद हो गई है, मैं थो विच्छडन तो कई साल मगरों जसी एक वार राज्जू नू लुदे आने स्टेशन उते दिखाई देते सी, राज्जू मेरा जिगरी यार होन दे ना ते चंगी तरा जान दा सी, क्यो मेरी की लगदी सी, ते मेरी ली की कोज सी, ओभी राज्जू नू एक दो वार मिली होई सी, पर ओधी एननी जानू ने सी, क्यो मेर ते अपनी सांज उन्हों राजू नाल अपनियां गल्लांदा विशा बना सके। जसी दे नाल कोई आदमी सी शायद उदा पती होगे, शायद की पती होएगा। एसे करके राजू ने उन्हों बुलाया तना, पर उत्वी स्टेशन तो एक सत्री चिठी लिखके पादेती। लफाफा ना होन करके उन्हीं कागस दे कीता। उन्हों देखन लई तै एल्बम चे लगी होई उदी तस्वीर देखन दी भी मैं कदी लोड मैसूस नहीं सी कीती। उदी नुहार मेरे मांचे व सेतरां सजरी सी जिमें कमरेच रखी होई हर समयक्तां सामनी रैनवाली मुर्ती दी हुँँदिये। मेरे मांचे स्थापत होई एक मुर्ती तसी और कोबसूरत ते नेक कुडियां हुँदिये। तो कोई कतरा नलता हरे कुडी ही खुबसूरत हुन दिया है पर कई बहुत खुबसूरत हुन दिया है ते कोई कोई ता बहुत बहुत खुबसूरत हुन दिया है पर बाग दो फुल वी की जिदे दुवालेयों डानियां छांग के पत्ते को तरके उन्हों बारिया गया हुए ते उकुझ अब मान जाए नल हवाचियों हलूरे लारे हुवे, जिमें बाग्ज सर्दारियों से दी हुवे, फुलता जिमें ते जित्थे खिड़या हुवे, उमें ते उत्थी शूब्द है, कोई देखे था बसे नहीं कहें, वा करतार, ते जसी खुबसूरक थोंदे नाल- कुद्रत दे आम मनने जान्दे के नेम दियो लंगना वेसी, केंदे हंजना कुडियान उसो हपन मिल्दा है, रब दे करों स्यान पदी दात नहीं मिल्दी, पर जे रब दे बनाई नेम बंदा अक्सरी तोड़दा रन्दा है, कदी-कदी रब आप भी तोड़ी लंदा कलती रब कर दे लिएगा, कुप्सूरत तन्नाल ओदा सूज पर पूर मानयों से जो मैं सोने देक टोरे चमरत पर यहाहूँई जी रिखती सादी वा राभ ला १ूल्ती रही बहुत वहाल जात इस सद्सादगी नाल से रवा लया ता हाल भी नही ता ना ते जदो इक वारियोंने मैनू अपनी तस्वीर देती सी, उस वेच वी ओदे वाल बे परवाई नल इदर उदर खेल रहे हुए सान, ते बेतिया नीच उनी मुड़यां उते विछी हुई सी, उन्हें दस्या सी के किसे फाम होते लॉंड ले खेचवाई सी, ए ता उस तेन टं मैं अपनी बान छाती दे अग्ये कर देयां क्या, आज जदो राजू दे बुलाणू ते जसीनू मिलनली तुरन लगया सी, दिल कीता सी, उदी ये तस्वीर तुरन तो पहला एक वर वेख लवाँ, पर उदा तत्या अंतर अंधी लोड हुंदी सी, के उस सामर तक मान दिया आखां सामने आखलों दे सी, ती आज भी उदी नुहार चे ते उननी सजरी ते निकरमी सी, जिमें ओदों सी, जदों सी रोज मिल दे सी, ओखो अपसूर्ती, ओखो सूज, ओखो सादगी ते निर्चलता, उन्हों याद करन समय कुछ इस परकारदा अनभव ते आसास होंद सी, पर मेरे कोलताओ एतो भी पहला चली जाने सी, ओदे पिताजी दी बदली होगे सी, जिन्हों तरक्की नल्फ होई, होन करके रुकवणानी सी, चोंदे, बस जसी देमत्यान मुक्ण दीव डीक सी, मेरे जजबाती सुबानू सैज परी दियंगलन सदाई नीरस ते बेतु मैं पहाड़ांच पत्थरा नल खेंदे, सिर परने डिग दे, तेज तेज वग दे, अपने आप तोड़ दे, जोड़ दे, नाड़े वांग विचर दा रहा सी, पर जदों जसी दा साथ होंदा, मैंनू लगदा जबे मैं किसी पद्रे में दान चा गया हुआ, ते अबोल, अब एग ठर में नालवा गरिया हुआ, जसी जान तो पहला अन्तिम वार मिली, ते मैं उन्हों आखन लई वी, एन आखिया, जा, कह लो कि आखी ना सकिया, कि मैं उदे बिना मर जाऊंगा, जसी नवीता हमार के मेरी हे कनल सेर मारे है, ते ना किते दूर किसी अधिक संसार लेचलनली तरला के था, हाँ ये शायद साथी पहली मिलनी सी, जो इननी जजबाती सी, पर इस मिलनी समय वी असी बहुते उलार नहीं सी हुए, उन्हें तुरन लगया किया सी, कि ओ जाके मैंनू चिठी लिखेगी, मैं उन्हों उस कुड़ी दी कहाने सुनाई सी, जो एक सम ते मैं जसी नू जवाब देता सी, कि मैं उन्हों कोई चिठी नहीं लिखांगा, बस इहो काम ना करांगा, कि जथे वी रहे सुखी रहे, उन्हें वी चिठी या रही मुलाकातां दी संभावना दा, जजबाती रोना नहीं सी रोया, ते असी वक्ष भी हो गया, जसी दिया आणवाली गालने, शायद उधी स्यान पिनू होरवदेरे सावधान कार देता हुएगा, मेरे ता उधी टो रखन दा कोई स्वाली नहीं सी, जद मैं जसी दा, जद मैं जसी दा ख्याल ओंदा, पेला मंच, नूरी मथे, निर्चल मोटी आखां, तिखे नक, ते बे मुलू म खुले बुलाँ वाला, उधा चेरा उबरदा, फिर एक शांत सुरोवर च पल्ट जांदा, जेदेच मैं पत्थर बाणके डिगणाने सी चांदा, उधे जान मगरूं बीत्ते वर्यांच बस एक वार जसी दी खबर, राजू दी उस एक सत्री चिठी तो मिली सी, जो मैं कई सौ वार पढ़ चुक्या सी, तै मैंनों लग करने तक दी पूरी याद हो चुक्या सी, तैस बबा नाल परी हुए इस जंदगी जो मौका मेला नाल परी हुए इस दुनिया विच जसी हुन राजू दे शायर पुझ गई सी, उधे पती दी बदली उत्थों दी हो गई सी, प कोई ना कोई वियों तो बना लेनी सी, राजू दी चिठी पढ़ के दिल दी तरकन रोक दें रोक दें विया आप मुहारे तीस हो गई, जी किता जी सैज नाल बिना किसे पवाडे दे चुप चाप जसीनों मिलिया जा सके, अपने द्वाले अपे खिची लचमन कार जेओं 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 राजूदा कार नेड़े आ रहे है, दिल दी तरकन फिर तिकी उन्दी जान दी है, मैं राजूदा भू अठकोर दा, कोई अदखड ओरत कुंडा खोल दी है, ओ एक पल मैंनू गौन अलवेख दिया ती निमा जै मुस्कुरा के फते बलों दी है, मैंन नाल हात मलाओंदा याए, ते मुस्कुरा के मेरा हात कुटदा है, ओ आवाज दन दा है, बही पानी लेओ, पबी शायद के यदर उदर है, ओ औरत पानी लेके आं दिया, अद चिट्टा से रखन दवाले काले केरे, बदरांग बुल, तड़िया चातियां ते खमीर्या होय ग्लास फड़ा के उबू अखोलन वेलेवांगी मुस्करों दिये। मैंनू दुबारा दी इस मुस्कराहत नाल उल्जन हुन दिये। मैं सोच दाएं औरत कदी किते देखी था है पर चेते कुछ नहीं आ रहे है। लगदा है तुसी मैंनू पछाणिया ने तुसी पछाणिया ने यो हेने रहया को जेते किस्वेे गाष्ण। कर देखेंया पर चेते केंदर चेंभल towel tips स्चनी मैंनू उल्ज्या देखी राजू दास्ता है जगजीत है। जगजीत वह动 एकक इभी जदों जगजीत नो नहीं समझ सकता राजू हुलस्ता है। जिगजीत नहीं बई, पूतली पूतली, मैं खड़ा ओके ओदे सेरो ते हाथ रखता, मर जानी है, पूतली हैं दू, पहला ग्यों नहीं बोली, पूतली सुनके एकदा मेरे चेतेच, तूत दी छमक वरगी को कुडी उबर दिया, तरती छोंड़ी व्याकुल, काले स्या, वाल गोरा रंग, हर नोटी वरगी आखां, पड़पीसियां वरगे बुल, गठवां, लचकदार सरीर, पूतली ने थे नान की रहा के बियड कीती सी, जदोवी मैं राज्यूनू मिलन जान्दा, जिगजीत दे सुहपन करके पया होया होदा, लाडदा ना मेरे कन्नी बेंदा, पूतली पूतली वरगी गुबसूरत था उसी, सौर अटबर उनू पूतली पूतली के अंदा रंदा, राज्यू उनू पूतली के अंदा, मैं भी उनू पूतली के अंदा, पाभी कमरे चाओं दिया, ते मेरे पूतली नू ना पचान सकन कारण पाई हासे चे शामल हो जान वो कमरे चोंदिया ता जगजीत मेरे सामने हुंदी ता जगजीत मेरे सामने हुंदिया द चिटा सेर अखां द्वाले काले केरी बदरांग बुल टलियां चातियां ते खमीरियां होया सरीर वो कमरे चो चली जान दिया ता पूतली मेरे मांदी आखा सामने साकार हो जान दिया तरती छोंड़ी व्याकुल काले से आवाल गोरा रंग हर नूटी वरगी आखा पलपीसिया वरगी बुल गठवान लचकदार सरीर मैं दो वजे वाली गड़ी फाल लवांगा मैं सब नू सांजा जवाब दिनना मेरा आज पिंड पहुंचना बहुत ज़रूरी है चिठी गई सी कोई करे लूल जे मैं सारे बठे मेन्मियों डीक दे होनगी राज्जू उल्जगया लगदा है वो कुछ कहना चौनदा पर पूतली ते पाव बिदे सामने कह नहीं सकदा पैर दी मोजकारन वो गल करन ली बार तक मेरे नाल भी नहीं आ सकदा बस वो नहीं नहीं करी जांदा है मैं आखदां कदी फेर आवांगा आज ता बस लंगया जांदा मिलना आगया सोचे एक गड़ी छाड़ के दूजी फाल लवांगा मैं टैची चुकदां पावीनू फते बलोना राज्जीवनू दुखदे प्यारना लुठनो वर्जदां फूतली नूँ एक वार फेर देखदां ते बार आके स्टेशन ले रिक्षा पढ़ लेड़ा अगला एपिसोड है मैं कोई गोर की नहीं एक अनोखी गल है जो मैं पाठक वज्जों होते फिर लेखक वज्जों भी अनेक सालां तो पढ़दा सुनदा आयां रचनामा नूँ पुत्तांती आनल तुलना देते जाना है ते जदों किसे लेखक नूँ अपनिया रचनामा विच्चो चंगेरियां चांटन लीके आ जानदा है उलाग पग हर सूरत विच एहो जवाब भी सुवाल कर दा है कि कोई मा अपनी अलाद विच्चो चंगी माडी दी चौन कर सक दिये एह जवाब दो पक्खां तो बे तुका होंदा है पहला था एह तुलनाई जजबाती बहुती ते यथार्थक काटा है ते दुझे कि मानुवी साच मुची सारे तिया पूतिक को जिनने प्यारे ते गुणवंत लग दे हन खैर जे होर लेख काम करके हूँ आख दे हन उनना नलेयों ही हुंदा होगेगा पर मेरे नलेयों नहीं हुंदा जब मेरे परकाशक ने किया कि मैं अपनी यह कहाणियां विच्ची चून देया मैंनू को बहुती ओख जा उलजन मैसूस नहीं हुई हाँ एदा पाव यह किमे भी नहीं के इस पूस्तक देके रेतो बार रह गें यह कहाणियां उत्ते मैंनू मान नहीं वैसे लेखक नू अपनी किसे कहाणि दा वद काटचंगी लगना एक दिल्चस्प वरतारा हुंदे किसे कहाणी दा उ बहुता उच्चा मुलंकन करदा है ते पाठक भी उनू उसे तरह लधी है किसे कहाणी बारे यो दुच्चिती च हुन दै पर पाठको नू रजगे प्यार दे उदा मुल लेखक दी नजर चो होर भी वज जन दै कई वरो दी किसे बहुत मन पसंद कहाणी नू पाठका तो इच्छत परवानगी नसीब नहीं हुन दी मैं समय दा किसे रचना लई असल कस्वटी लेखक दी तसलीत पाठका दी परवानगी तो मिल कई बाण दी है दूसरा साहित दा भी मेरे मांच बहुत अगे साहित दा बीज मेरे मांच बहुत अगेता भी जिया गया से अपने पेंड पित्थो दा प्राइमरी स्कूल मुका के पंजमीच रामपुरा फूल दाखल हुया बापुजी फोच पेंशन लेके कारा चुके सी स्कूलों मुर्दे आउना ले पंजाबी दा रोजान अखबार लेओना हुन दा ते पाईख जान सेंगा बसाती दी दुकान हुते अखबार भी राख देसी ते पंजाबी साहित भी ते पुस्तकां कराय थी भी देन देसी बापुजी परती होन तो पहला पिंगल पड़े सान ते कवी शरी राच दे रहे सान लम्मी फोजी नौकरी समे जिदेच दोमा संसार जंगान दे तमाके ते पाम बढ़ते उना दा हेकच गोडी खाना पर बाच रेना वी शामल सी साहित दी लगन तरती दी कुखविच संडे संबे बीजवांग दबी रही उपा इख जान सिंग दी दुकान तो नानक सिंग दे नौवल गुरबक सिंग दी अरच नावां ते होर पुस्तकां कराय उते मंगोवां दे मैं एक पुस्तक मोड़ां दा दुआनी दे के दुजी लिया दन दा ते जमीन साड़े हिस्से ठेके उते दित्ती हुन दी शी गर्मियांच पिछले प्यार ते सियालांच रात नू मेरी मां कामकार तो वेली होके चर्खा कत दी गलोटेर टेर दी जान ओर अजया कुझ कर द जिनने कांड पढ़ने हुन दे पढ़के निशानी रख दे हुँ पुस्तक अगले दिन तक संतोख दिन दे बाप पूजी ने नौकरी समें बहुत सार यां पुस्तकाई कतर कीतियां यांसी इना चोना दी फौज दे गरंथी करतार सिंग लास वालिये दे दशमेश परकाश बंदा बहादरात सारे काफ ग्रंत वीशन ते पत्थर दे चापपे दी पाई बाल्य वाली जनमसाकीतु लेकी ग्यानि ज्यान सिंग दी तवारीक गुरुखाल साधियां सारिया जल्दां तक सिके ध्यास वीशी इनाच मोण सिंग वेदियां बन्सुवनियां पुस्तकाई साधू द्या सिंङ दे किस से वी सान। कमरा एकाली दा सफर नाम बैसी ते नानक सिंग दे पहले नावल भी ते गुर्बग सिंग दिया मुडलियां पुस्त कावी। किसे ना किसे पुस्तक दा पाठ चल दाई रहा दा प्रीत लड़ी हर्मी नेयों दी सी मगरोलु दियाने तो कमाल दा सहितिक पंजाबी हफ्ता वर ललकार निकलेया तो वियोन लगया एसी मोहाल जी देच मैं सुर्थ संबाली अज पिछे मुर्के वेखदान ता मान हुं दे क कि साढ़े बहुत पच्छड़ी होई लाकी अंदर के विल साढ़े पिंड वीची नीए सो गो नेडे तेडे दे पिंडा वीच वी शायद एक साढ़ा कारी यहों साहितिक सी पर मैंनू स्थापत लेख कांदे जनमस्थान पढ़के लगदा है कि जमें कांक कपा सेन जूखे लेखक पोठो आर्च जामरिसर तेलो ध्याने दी तर ती जम दे होणगे साढ़े पिंडा विच ता वद तो वद कभी शरो हो सकते है उन्ज ता पाईकान सिंग साढ़े पिंड दे सी पर ओ राजे दे गुरू रहे हों करके किसी होर दुनिया दे वासी जाब दे वैसे भी पिंड छड के नब दी होगे सी ते उन्हाने अपने नामनाल पित्थो दी था नब भाई जोड ले आसी ते जाँ फिर दुविंदर सते आर्थी जी साढ़े लाके दे सान पर उसने आसी सी उन्हा वां काट-काटू ते जाके ग्यान दियान चूडियां कौन पीवे सो लिख देल करदा होन दे बावजूद विचेजग बनी रे तीसरा अपरेल उन्हें सोच पंजादे शुरू चीक कविता लिखी देल करडा करके प्रीत लडीनु पेती ना कोई जान ना पठान चपन दा विश्वास के थे उनासी मैदा पर्चा खोले आता दंग होके एक पलता दे आनाल ना चूठे, कविता पूरे दे पूरे सफे होते बोद वधिया चपी होई सी, ओ देन सो देन, ओ देन सो ए देन मेरी कोई रचना कदे कितो मुड़के नी आई, कई साल मेरी यां कविता में समय दे तिन परमुखर सालें, प्रीत लडी पंजदरिया थे नमे निकले आर उनाली जचदा रूप कहानी सी, मैंनू दुगल सुजान सेंग वेर कतीर ते कमल दियां रचनावान चनियां लग दियां सी, ते कहाने लिखनली प्रेर दियां सी, मेरे बापुजी तान लम्मा समा फॉच रही सन, मगरो मेरा वड़ावीर भी परती हो गया, मांते पावीदिय रेशम देछो बूरेदा का साथ कहानियां लिखियां जो उपरोकत प्रमुख रिसालेयां ची ही चपियां, प्रफैसर मोन सिंग जी ने मेरी कहानी चगल नू अपने रिसाले पंज दर्याच चापियां, ता ओदे उत्ते नोट दित्ता, ए कहानी पढ़नवाडी नहीं, पा पर अथरे बालक दे चंदर के डौना बंगणवांग सी, दिली आठी के आता खरडा ते आर कीता थे पापा प्रीतम सिंग जी अगे जा रखिया, बुठिंडा जिले दे कंजाने पिंडच बैठा में नव यूग तो चपंदा सुपना वेख्या करदा सी, ते आज खरडा त मेरे सामने राके देती, मेरा साकार होया सुपना, संबल के पुछया, उनपा पाजी मेनू सेवा दसो, उम उसकुराये ते बोले, तुसी एहो जी पुस्तक चौन दे सी न, बस ठेक है, ते मेरे इस पहले ही कहानी संग रहा है दी रजवी आउपगत होई, मेरे हानी लेख का ते यारां दोस्तां दी ता गालत चड़ो, मैं थो वड़े रहा, ने भी एधी बहुत वड़े आई किती, बलराजसानी ने लिखिया, जे लिखारी दा पहला कहानी संग रहा है, ता निर्संदे असी उधी प्रोडता हुते अस्चर्ज कर सक देया, अमरता प्रितम ने किया इना कहानियां दा डंग सिद्धा है, पंजाव दे अखडसो बादा, सूद्धे मान दा, तत्ते लहू दा डंग, ते कुल्वन सिंग विर्क ने आख्या, साच चूटते पले बुरे बारे पच्छान करंदी सूजनू, पुल्लर ने संग्रेच बड़ी स्यान पनाड़ वरत दा, उदी कहानी दा नशाद देरनाल चड़दा दे, देरनाली लथ दे, वो मालवेदी रंग परी मैं फिल विच मैंक दी मुस्कान है, संतोक सिंग्ती इर्दा निर्ना सी, पुल्लर नू कहानी कहन दी जाच है, कहानी कला दी समझ है, गुल्जार सिंग संदू बगल उठे बड़ा स्वाद आया पढ़के, काफी देर बाद नमी किताब मिली है, जो मैं मान सकेयां, ते महंदर सिंग जोशीदा कहना सी, जापदै जमें पुल्लरे नू अपनी पहली रचना दासके पाठका दिया नजरांच कटा चों करिया हुए, उदी किर्त दी सरपकी पकियाई, उदी कथन विरुद्ध साखी पर दिया, एदी कई कहाणियां तुसी बार बार पढ़ना चाओगे, गुर्द्याल सिंग ने एदी कली कहाणी तोरी दी वेलुते को पूरा लेख लिखिया, ते उर्मला अनांद ने एदी इस्तरी पातरा नू अपनी लिखत दा विशा बढ उनु कहाणी कला दी चंगेरी सूज है, हर कहाणी नू उन्हे कला मही मोड़ दते है, सारे केंदे कहों दे रसाले आख बारान चोदा जिकर होया, रोजाना जीत ने लिखिया, इना सबना कहाणियां उत्ते हंडे हुए कला कार दी छाप है, जबान उत्ते अबूर ते मुहा इलिस्ट्रेटिड वीकली ने इस कहाणी संग्रेदा जिकर कर देयां, मैंनू अपने तो पहला वड़ी पीडी ते अपने तो पिछों वड़ी पीडी वीच कारी कड़ी केया, अंग्रेजी दे साथ एक त्रैमासक तारा ने, मैंनू अपनी तजर्बे ते लेखनी वाल सुह जर्द नजरिये दे पक्षों नरुआ, पेशकारी दे पक्षों सफल केंदियां, मेरे पातरानू पंजाब दे प्रति निद किया, जो समाजक आर्थक दे मनू विज्ञानक समस्यामां दे सामने पज दे नहीं, सो गो जूज दे हैं अंग्रेजी दे ट्रिब्योन ने लिखिया, पुलर अपनी यां कहाणियानू नाटकी सिखर देन ले, अपनी पातरान दे मनू पामां विचली अचंचेती मोडान दी वर्तों कर दे, उधी कहाणी लेखनी चे प्रोडते, ओ अपनी विशेनू पूरन तोरुते जान दे, त फिर ती जे कहाणी संग रहे, मैं गजनभी नहीं नूवी पाटकान लेख कांते अलोचकाने से परपूर्स निग नाल लेया, नमे छपे चोथे कहाणी संग रहे, अगनी कल्स नूवी इहो निग मिल रहे है, मेरी एक-एक कहाणी नू जिस्त्यान नाल लेया गया, पन्यवा, जदो कोई गल कहाणी दा भी बन के मन्च पैजन दी है, सेजे सेजे उदा विकास होन लग दे, ते कटना लडी स्पष्ठ होन लग दे, पातर अपना अपना कार ते मू महांदरा फड़न लग दे है, मन मुड मुडो नन उतराष्ता ते समार दे, इस कारच कई-क कई हफते, कई-कई महिने, कई-कई, कधी-कदी तक कई-कई साल लग जान दे है, बहुत साल मगरों जाके लिखी थे पाटकामलों बहुत ही पसांद किती की कहाणी, गवच्ची प्यारदा दार बढ़न वली कटना, मेरे नाल उन्नीसो अकवंजाच वापरी सी, साढ़े ति कागरों सब कुछ फिल्म वांग सपष्ट हो जान दै, कागजां दी दत्थी ते कलम लेके कांच बेठ जानना, कागज निउस्प्रिंट तो लेके मंग एक गुलाबी जामबरी तक कोई भी हो सकत दै, कलम पजाब ऐसे यां दी रिफिल वाली तो लेके वदिया वदेशी त तसली कर लेना कि कागज मुकर ना, ते स्याई सुके ना, कागज दे रंग दा, कलम दी विशेश नोक दा, किसे खास स्याई दा, ते किसे निश्चत सुगंदी दा, कदी कोई नखरा नहीं कीता। पैन पेच्छो एक पढ़त फेर करना, जतन हुंदा है कि यहों पढ़ां जवे रचना किसे होरदी होए, पाव निरोल पाठक बढ़न के ते, निकी मोटी कांट छांड ते, पुचा पाची हो जान दी है, पर मूल रूप जो पहली लिखती काइम रहन दी है, मैं बहुती जल दिमाग तो करवाना ते हथानु बार बार दी, कलम कसाई तो बचाना, साहित रचना हैवी ता, निरोल दिमागी किरेगे, मेरा विश्वास है कि हथानल काट वाड करके बार बार लिखन दा, निरोल सरीरक काम दिमाग दे कर तारी काम दा स्थान नहीं ले सकता है ठीक है संसार पर से द लेख का विच्चों भी एकको रचना नू दास्तास वीवी वार लिखे जान दिया उदारना मिल दिया है लिखन दा उभी तरीका हुंदा हुएगा पर मैं ता योई लिखन दा एकको वारीच पूरी दी पूरी कहाने ते उभी लगबग अंतम रूप विच्च अपनी लिख्त के रिया मैंनू काड़े ये लमवांग जाप दी केंदे है के काड़े ये लमदा ग्याता जदो रूहां जगांदा है उदे सामने साकार हो जाने है जदो लिखन बैड़दा मेरी एक कांत विच पातर साच मुच इसे परकार आपर गठून दे है मैं ता बस लमबे बैठा होना दियां केणिया करनी आते सोचा कागज होते उतार दा जाना उना दे सैज विकास ते कहाणी दे करम विकास्ट मैं गुरुबचन सिंग पुल लड़ना दी आदमी नू दखल देन दी खुल नहीं देंदा इना पलांच में सच मुची कवखरी जिन्दगी जियों रहे होंदा जो दो अपनी कोई रचना काफी समा पैजान मगरू पड़दा ता बड़ा ये अननंद भी होंदा है ते बड़ी हैरानी भी होंदी है केस कटना एस वाकेस वारता लात ते एस पातर दा सिर्जन मैं ही कीता सी इभी केंदे है के काडा इलम कुरवाननी भी बहुत अमंग दा है ये ठीकी है बहुत सारिया कहाणिया लिख देयां तिखियां जजबाती पीडां चलणियां पेंदी है कलम दी नोक नू सच मुझ अपने दिल दे लहुच डूबना पेंदै ठकेवान दी नाइका आसो दी सिदक कमाईदा जदों वी ते आंतर दा शर्दान लखां परल परल वाक्यों दे दोएं पैरतो दिन्दी है तोरी दी वेल दे तर मेने जदों वी जण्डूते चाड़ी गई तोरी दी वेल कैलों दी हम दरदी च वरलाप कीता है जफी पाके उनू चपकरोन लगया हर वार आप फुट फुट के रोया खून दे करतारे ने पती जेनू कतल करन दी था जदों वी तलवार वगा के सुट दिया उनू बुकल्च लिया है उनू मुंडे समेत हेक नाल लों दिया अपने जजबे मोड़े नी गई विरलां चो चाकदा हने राद दे काड़े खांदे वाड़े दे वेड़े च जदों वी उसनाल दुक सुखदियां दो गल्लां करके उठियां अपने अंदर बार एको जगाड लेके उठियां गवाच्ची पैड़ दी कुलविंदर दे जजबेयां दी लट लट बढ़ दी अगनी उत्ते जदों वी पाणी डुले आए निडाल होके मंजे उत्ते पैगिया ते वक्ता मारे दे दर्शन दी माने जदों जदों वी मेरा लुटेया टाक बंगाला वी पुत्ता दा कीर ना पाया मिरी अंपो बा निकल गई है साच जानू इन्ने साला मगरों आज वी एक हाणी में थों ता हमारे बिना पड़ी नहीं जाल दी निगूना बेर वी बेरी दा कंडाल वाए बिना प्रापत नी हुन्दा रचना दा ये मुलता तारना ही बनदा ना ये तो कोई छुटकार है ते ना ये दा किसी उत्ते कोई ऐसान है छेवा ते जदों पहली वार कहाणी लिखके कमरे चो बार आउना ता पतनी ते बच्चे तुरंत द्वाले हुजान दे उं मेरे सब तो पहले रसी ये सुरोते हुन दे है ते बहुत सूजवान ते नगुची अलोचक वी कहाणी उना तो पास हो जाए ता गिमार नी खान दे मैं एक कहाणी लिखे जिदा आजे कोई ना नी सी ओड विया यकीन करू के लिखे जानतो तुरंत मगरों सुनन पेचों इदा ना विरलां विच्चों चाकदा हनेरा मिरे उस समे नौ सालना दी बच्ची पावनाने सुजाया फरवरी 84 दे आरसी च चपन मगरों इक कहाणी वदेश्ट डाक्टरी पाड़ रहे मेरे बच्चे सनेप आल सिंग पुलर ने पड़ी ता उने चिठी च विशेदी चोन उगड़मी पातरों सारी ते काले च पड़ा सी दे तरम दा उल्ला राक्सकन दी मेरी सफलता दी परशंसा करन मगरों लेखिया पिता जी जान लेखक सिरी पुलर की मैनू इक अज़ेई गालकेंदा अधिकार है जो कहाणी बारे मैनू कुछ-कुछ अखड़ी है हाँ, मैं समझ दां कि एक पाठकोन देना ते मैनू आधिकार है मेरा ख्याल है कि जाने पच्छा अंजाने पंड़त राम परताप दा पातर मैंगल सिंग नलू बदेरे जालम रच्चे आगया एक वार लेखक मैंगल सिंग दा वर्नन करनों ये आख के बचदा है कि ओधिकार तो दूर रहनदा सी ते ओथि ओपनी गली चे रहनदा होन करके राम परताप दा वर्नन कर जान दे जित्थे कि ते वी लेखक नेना दो आपातरां दे नाम लिखे है उन्हें पहला राम परताप लिखे है फिर मैंगल सिंग मैं समय दा के संताली चे वडेरी पुमिका मैंगल सिंग ने बाई सी ते राम परताप दा स्थान इस बंद चो तो पिछे हो दाए असल चे जिनान दो अखी वेखे हिंदू सिक हिंदू ते सिक बंदया नू लेकी मैं ये कहानी लिखी सी उनना दा असल जीवन विचलाई वेर्वा रचनाच सुते से दागया सी पात्राँ दे नावां दे वदेरे विशाल अर्थ लेंदिया मेरे बेटे ने बहुत वड़ी उकाई अन्बब करवाती जुआपच मैं लिखिया प्यारी पुत्तर मैं तेरा नुकता पूरी तरहां परवान करदा ते कहानी नू पुस्तक मैं गजनवी नहीं लई लोड़ अनुसार सोध रहा कोई होर पाठक वी रचनाच किसे पड़ा आते कोई वाजब तब दिली सुजावे में खिड़े मत्य परवान कर लना एस बंदी में बहुता बेल अचक नहीं सोहर्द पाठकां तो चंगेरा पत पर दर्शक लेखक लई कोई नहीं हुंगा दिली विखे हुए विश्व पंजाबी समेलन समे में मोगे तो एक नौजवान कहानेकार मेरी कोड़ा के बोलेया सानु उपरा मर्द ते वक्ता मारे वरगियां पुस्तकां देन वाडा लेखक किन्ने समे तो चुपके हुए मेरी आखां सिलियां होगी कई वार सोच दां साड़े पाठक साच मुची वड़े उदार ते किरपालू हान। एक मुद्धत पहला चपी मेरी किसे कहानी दे पातरां बारे ये उन चार्चा कर दे हान। जिवे उना दे ग्वान चवास दे होन। उना दे सुबावां बारे गल्लां कर दे हान। उना दे वार्तालाप जुबानी सुना दे हान। इक वार कभी मित्तर दर्शन गिल अपने कैनेडा ट्रस्ट वालो चापी मेरी एक संपादित पस्तक पंजाब कुछ थाईं दोस्तानू देखे आया था बोलिया यार बेली कहने ने के काम तैवी बहुत लडीन दाती एहम सी पर जी पुल लड़ने कहाणिया ना लिखियां इस कुट तो वद लेखक नो होर किस गल्दी काम ना हो सकती है कई कहाणियां अंग्रेजी हिंदी ते कुछ होर पार्थी पशावां दे पर मुख पत्रांच चपतियां रहिया हन ते उर्दू च चोणवियां कहाणियां दा संग्रे सुभा कितनी खुबसूरत है चपियां इस सब कुछ नो वी बहुत निगी परवानगी मिली है अनेक पुस्तकान वादियां ते समपाधियां हन एक कोश भी परकाशित करवाया से एक काव संग्रेवी चपिया है लेखकां दे रेखा चेतर भी लेखे हन दस कहाणी कारान अलमियां मुलाकातां भी केती हन ते कहाण पर मेरा मुख के तरग गलप ही है, रचना कीती है, कर रहे हैं करांगा, पर स्वाल है, इस अब किस कम? उदारन वजो की मैं समाज नू बहुता नहीं था, थोड़ा जब भी बदल सकांगा? नहीं, मैंनों वजया कोई परमपुले खा जब है हम नहीं, मैं कोई गोरकी नहीं, यह वी एक वाजब स्वाल है, कि कोई गोरकी किसे समान अंतर लैनिन तो बिना, जा कहलो, इनकलाब कारी महौल तो बिना भी हो सकता है जा नहीं, पर मैं साहित रचनानू, कोई विला शुगल जा कमीज, उदेड, उदेड, केसी उदे रहन वरगा, बे तुकाते, बे लुडा कामजा दिमागी, आयाशी, जा नेफल, कालना भी नी समय दा, लगदाए टीचे तक पुझनली, मनुख जाती वलों बनाए जारे, मार्ग विच, उस काटो जिननी छोटी, पर हम पुमिकात निबाही रे, जो लंकावल बनाए जारे, पुल समय, रेते नाल पिंडाले बेड़ ले आउंदी सी, ते उत्ती आके, चाड़ दन दी सी, तन्वाद,